Hello friends, मैं डॉक्टर V K welcome करता हूं आप लोगों का हमारे होम्योपैथी मेटेरिया मेडिका सीरीज़ में। फ्रेंड्स, आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रेमेडी पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है Alumina. प्योर एल्यूमिनियम से बनी हुई दवाई है। मेन स्पेयर ऑफ एक्शन है इसका दोस्तों माइंड पर, नर्वस सिस्टम डिसऑर्डर पर एंड कॉन्स्टिपेशन पर। तो चलिए जानते हैं क्या की यूजेज हैं, क्या मेंटल सिम्टम्स रहेंगे, क्या फिजिकल सिम्टम्स रहेंगे और क्या मोडेलिटीज़ रहेंगी। स्टेप बाय स्टेप इसकी सारी नॉलेज जानेंगे। एंड फ्रेंड्स, आज आपको इस तरीके से रेमेडी समझा दूंगा ताकि आप लोगों को जीवन भर आपको मेटेरिया मेडिका उठाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इतना आसान तरीके से मैं आपको आज ये रेमेडी समझाने वाला हूँ। तो बस ध्यान से सुनते रहिएगा और मेन मेन पॉइंट्स को नोट करते रहिएगा। आपको Alumina रेमेडी दोबारा पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और पेशेंट को आप थोड़ी सी केस टेकिंग में ही समझ जाएंगे कि ये Alumina का पेशेंट है। तो चलिए सबसे पहले इसके की यूजेस से स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, पॉइंट बाय पॉइंट हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट है दोस्तों इसमें एपेटाइट डिसऑर्डर। तो ये बच्चों के केसेस में बहुत ज़्यादा काम आती है फ्रेंड्स। अगर आप अगर आप रेपर्टरी में सर्च भी करेंगे तो एपेटाइट डिसऑर्डर खासकर बच्चों में तो Alumina सबसे ऊपर रहेगी दोस्तों। तो बच्चों को भूख ना लगना, और उसका कारण यही रहता है क्योंकि बचपन में चौक, मिट्टी, स्लेटी ऐसी ऐसी चीज़ें जिसके अंदर एल्यूमिनियम पाया जाता है, बच्चे वो चीज़ बहुत खाते हैं, उसके कारण उनका बॉल सिस्टम पूरा गड़बड़ा जाता है और उनको कॉन्स्टिपेशन रहता है और उसी के कारण उनको भूख भी नहीं लगती है दोस्तों। तो पहले पॉइंट में एपेटाइट डिसऑर्डर की बात की गई है। सेकंड पॉइंट में कॉन्स्टिपेशन की बात की गई है फ्रेंड्स। या तो बहुत बुजुर्ग आदमियों का एल्डर स्टेज में या बच्चों को कॉन्स्टिपेशन, और कॉन्स्टिपेशन ऐसा दोस्तों कि तीन से पाँच दिन तक अर्ज भी नहीं होगी स्टूल पास करने की, यानी कि there is no urge to pass stool, ये इसमें सिम्टम है दोस्तों। चार चार पाँच पाँच दिन तक बिल्कुल हरारत ही नहीं होती है कि स्टूल पास करना भी है नहीं, तो इतना हद तक कॉन्स्टिपेशन रहता है फ्रेंड्स। थर्ड पॉइंट में बात की गई है डेमेंशिया, क्योंकि इसकी बेसिक थीम ही नर्वस सिस्टम डिसऑर्डर पे है फ्रेंड्स। इस दवाई का जो मेन स्पेयर ऑफ एक्शन है वो पूरा नर्वस सिस्टम डिसऑर्डर पे ही है। तो डेमेंशिया होता क्या है उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। जो भी हमारी डेली मेमोरी यूज़ होती है, डेली वर्किंग कैपेसिटी होती है, वो भी हमारी जो ब्रेन की कैपेबिलिटी है वो धीरे धीरे घटने लग जाती है। हम छोटी छोटी चीज़ों को भूलने लग जाते हैं, कैलकुलेट नहीं कर पाते, कंफ्यूज रहते हैं। तो इस प्रकार से डेमेंशिया का मतलब यही है दोस्तों कि हम अपनी मेमोरी पावर को धीरे धीरे खो रहे हैं। फोर्थ पॉइंट में बात की गई है फटीग। ये पेशेंट बहुत ज़्यादा थका थका सा रहता है, इसके अंदर इतनी ताकत ही नहीं होती कि वो कोई ज़रा सा भी एग्जर्शन कर ले, तो इसलिए वो बहुत ज़्यादा थका हुआ रहता है। उसके पूरी रेमेडी में आपको अगर कोई पेशेंट मिलेगा तो उसके अंदर ये सिम्टम रहेगा ही रहेगा दोस्तों, फटीग, वो बहुत जल्दी थक जाएगा, मेंटली भी एज वेल एज फिजिकली भी। उसके बाद बात की गई है दोस्तों नर्वस डिसऑर्डर। तो नर्वस डिसऑर्डर इस एक वर्ड में ही दोस्तों बहुत सारे पॉइंट छुपे हुए हैं। नर्वस डिसऑर्डर यानी कि उसका पूरा नर्वस सिस्टम डिसऑर्डर हो गया। और अगर आप गूगल पे भी सर्च करेंगे नर्वस सिस्टम डिसऑर्डर तो उसके अंदर बहुत सारी कंडीशंस आ जाती हैं फ्रेंड्स। अल्जाइमर डिसऑर्डर आ जाता है, डेमेंशिया आ जाता है, बेल्स पैलासी आ जाता है, सेरिब्रम पैलासी आ जाता है, मल्टीपल सिरोसिस आ जाते हैं। तो बहुत सारी बीमारियां नर्वस सिस्टम डिसऑर्डर होने के कारण होती है। नर्वस सिस्टम डिसऑर्डर का मतलब क्या बैठ रहा है दोस्तों, जो हमारे न्यूरॉन्स हैं वो उतने एक्टिवली काम नहीं कर पाते हैं और कहीं ना कहीं वो हमारे जो न्यूरॉन्स हैं वो नए सेल्स डेवलप नहीं कर पाते हैं और जो सेल्स हैं वो इतने ज़्यादा एक्टिव नहीं रहते, वो भी धीरे धीरे घटने लग जाते हैं। तो हमारे जो न्यूरोलॉजिकल सिस्टम है उसमें धीरे धीरे डिसऑर्डर होने लगता है। तो उसी कंडीशन पे पूरी Alumina बेस्ड है फ्रेंड्स। और अंत में बात की गई है अल्जाइमर डिजीज़। अल्जाइमर डिजीज़ में फ्रेंड्स होता क्या है, अल्जाइमर डिजीज़ में आपका जो ब्रेन है वो धीरे धीरे श्रिंक करने लग जाता है, तो जो भी मेमोरी पावर है वो धीरे धीरे घटने लग जाती है और आपके लिए डेली काम करने भी बहुत मुश्किल हो जाते हैं। यानी कि आप चीज़ों में कंफ्यूज होते हो, मेरा सामान कहाँ रखा था, कुछ कैलकुलेट नहीं कर पाते। इवन आपका जो फिजिकल सिम्टम्स हैं, यानी कि आप कदम रखते कहीं और हैं और रखा कहीं और जाता है। इसीलिए Alumina में सबसे बड़ा सिम्टम है कि आंख बंद करके पेशेंट एक कदम भी नहीं चल सकता। वो इसी कारण है फ्रेंड्स, क्योंकि उसका नर्वस सिस्टम डिसऑर्डर है, उसके अंदर अल्जाइमर डिजीज़ पैदा हो चुकी है, उसका ब्रेन धीरे धीरे श्रिंक होने लगा है। तो आंख बंद करके क्या है, यानी कि आंख खोल के भी वो तेज़ या फिर एकदम से सीढ़ियाँ चढ़ना, एकदम से उतरना या एकदम से कोई मूवमेंट करना, ऐसा वो नहीं कर सकता। उसका पूरा मूवमेंट ही बहुत ज़्यादा धीरे हो जाता है और उसी के बारे में हम इसकी रेमेडी प्रोफाइल में पढ़ेंगे। तो फ्रेंड्स फटाफट चलते हैं इसकी रेमेडी प्रोफाइल पर और जानते हैं कि किस प्रकार का मेंटल, किस प्रकार का फिजिकल नेचर उसका रहेगा और उसके साथ साथ मॉडलिटीज़ की बात करेंगे और अंत में एक ओवरव्यू करेंगे ताकि आप लोगों को आज ये रेमेडी बिल्कुल क्लियर हो जाए। तो फ्रेंड्स ये आ गए हम इसके रेमेडी प्रोफाइल पर। तो Alumina जैसे कि आप जानते हैं प्योर एल्यूमिनियम से बनी हुई है दवा। तो चलिए इसके की सिम्टम्स को पढ़ लेते हैं, यानी कि ये सिम्टम्स तो पेशेंट में रहेंगे ही रहेंगे। अगर ये सिम्टम्स नहीं है तो आप गलत डायरेक्शन में, आपकी केस टेकिंग गलत डायरेक्शन में है फ्रेंड्स, आप सही डायरेक्शन में नहीं है। तो उसमें सबसे पहला जो की सिम्टम्स है फ्रेंड की sense of feeling hurried and flustered. तो इस पेशेंट के अंदर फिजिकली भी एज वेल एज मेंटली भी, और ख़ासकर मेंटली दोस्तों बहुत ज़्यादा तेज़ी रहेगी दिमाग में, बहुत ज़्यादा जल्दबाजी रहेगी। वो चाहता है कि एक टाइम पे मैं दस काम कर लूँ, पर उसकी ब्रेन एक्टिविटी धीरे धीरे और कम हो जाती है, बट उसके अंदर जल्दबाजी और ज़्यादा बढ़ने लग जाती है। यानी कि वो बहुत जल्दबाजी उसके दिमाग में आती है, छोटा सा काम भी उसको एकदम से करना है। और ये बहुत सारे पेशेंट्स आपको आके बताएंगे। और दोस्तों खासकर ये केस एल्डर्स के केस में मिलता है कि बुजुर्गों की जो बॉडी मूवमेंट है वो तो स्लो हो जाता है, बट उनका मेंटल लेवल बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है, बहुत ज़्यादा तेज़ी उनके दिमाग में आ जाती है फ्रेंड्स। तो ये इसका पहला की सिम्टम है। सेकंड में बात की गई है दोस्तों फटीक एंड स्लगिशनेस। तो थकावट है, उसके साथ साथ सुस्ती है। ये आपको पूरे Alumina के सिम्टम्स में मिलना है, फिजिकल हो चाहे मेंटली सिम्टम्स हो। थकावट और स्लगिशनेस यानी कि सुस्ती और थकावट उसके पूरे कैरेक्टरिस्टिक्स में मिलेगी ही मिलेगी दोस्तों आपको आपको। थर्ड पॉइंट में बात की गई है फेलिंग मेमोरी, यानी कि उसकी मेमोरी धीरे धीरे फेल होती जाती है, कमज़ोर पड़ती जाती है, छोटे छोटे काम ही उसके लिए बहुत बड़े बन जाते हैं। यानी कि उसको, जैसे कि आपने बुजुर्गों में देखा हो कि उनका बॉडी मूवमेंट ही बहुत ज़्यादा स्लो होता है, एक सीढ़ी उतरने के लिए उन्हें बहुत टाइम चाहिए, तो इस प्रकार की उनकी मेमोरी भी धीरे धीरे घटती जाती है। जैसे कि आपने की यूजेस में भी मैंने आपको बताया कि इसका मेन स्पेयर ऑफ एक्शन ही ब्रेन पर है दोस्तों, और ख़ासकर नर्वस सिस्टम डिसऑर्डर पर है, तो इसके कारण इसकी मेमोरी बहुत ज़्यादा घटने लग जाती है। फोर्थ पॉइंट में बात की गई है dryness of skin and mucous membrane. तो इस पेशेंट के अंदर आपको ड्राइनेस देखने को मिलेगी स्किन के अंदर भी, और उसके म्यूकस मेम्ब्रेन जो भी कैविटीज़ होती हैं, जो झिल्ली होती हैं हमारे शरीर में, उनके अंदर भी ड्राइनेस देखने को मिलेगी, और यही ड्राइनेस उसके बोवल मूवमेंट में भी देखने को मिलेगी दोस्तों। उसको बहुत ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन रहता है। तो चलिए अब इसकी रेमेडी प्रोफाइल पर चलते हैं और लाइन बाय लाइन इसको थोड़ा सा समझते हैं। सबसे पहले हम इसके मेंटल सिम्टम्स की बात करेंगे, उसके बाद हम इसके फिजिकल सिम्टम्स की बात करेंगे। तो alumina is best suited to those who are generally sluggish, जो सुस्त हैं उनके लिए सबसे बेस्ट ये रेमेडी मानी जाती है। जैसे कि मैंने आपको बताया इसकी पूरे केस टेकिंग में आपको सुस्ती मिलने ही वाली है। आगे पढ़ता हूँ, there may be in a state of deep despair and fear that something awful is about to happen. तो उसको हमेशा ऐसा लगता रहेगा कुछ गलत होने वाला है, कुछ गड़बड़ होने वाली है, ये बात उसके हमेशा दिमाग में रहेगी दोस्तों, और इन चीज़ों को लेकर वो बहुत ज़्यादा डरता भी रहता है। नेक्स्ट लाइन में बात की है, fear of insanity is not uncommon specially on sighting sharp object and knife. तो दोस्तों एक प्रकार का उसको डर रहता है किस चीज़ से, शार्प ऑब्जेक्ट से, जैसे कि चाकू छुरी की नोक से उसको बहुत डर लगेगा। और वो कैसा रहेगा दोस्तों कि मैं कहीं इनसे खुद ही सुसाइड ना कर लूँ, यानी कि चाकू पड़ा हुआ है, पड़े हुए चाकू को भी देखकर उसके दिमाग में बात आएगा कि इसके मैं अपनी नस काट लूँ या मैं इससे सुसाइड ना कर लूँ। तो उन चीज़ों से वो धीरे धीरे डरने लग जाता है, उसके अंदर एक डर पैदा हो जाता है ऐसी शार्प चीज़ों से, नोकीली चीज़ों से। तो यही बात उन्होंने क्लियर की है। आगे अगली लाइन में यही बात बता रखी है दोस्तों, which may even trigger to suicidal suicidal thoughts. तो इन चीज़ों से ही उसके दिमाग में चीज़ आती है कि मैं इनसे सुसाइड ना कर लूँ, तो उसका एक डर बैठ जाता है उसके दिमाग में। नेक्स्ट लाइन में बात की गई है, reaction is external stimuli and questions are slow, yet despite this these people often feel a sense of hurry, hasty and confusion. तो दोस्तों यही बात आप, मैंने आपको उसके की सिम्टम्स में समझाई थी कि उनका जो फिजिकल मूवमेंट है वो तो स्लो होता चला जाएगा, जैसे कि बुजुर्गों के केस में होता है, बट उनका जो मेंटल मूवमेंट है वो बहुत ज़्यादा हरीड, उनके दिमाग में बहुत ज़्यादा तेज़ी आ जाती है, बहुत ज़्यादा sense of hurry, hasty and confusions. छोटी सी चीज़ को लेके वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाएंगे और बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगे, और उसी चीज़ को लेके उनके चीज़ में दिमाग में जल्दबाजी आ जाएंगी, यानी कि जो मेरा काम है वो पूरा होना चाहिए, और वो काम में ही थोड़ा बहुत कंफ्यूज रहते हैं कि वो सामान इधर रखा था या उधर रखा था। तो छोटे छोटे एग्जाम्पल्स में आपको उनके दिखेगा कि उसके दिमाग में बहुत ज़्यादा जल्दबाजी है, बट उसका जो फिजिकल मूवमेंट है वो बहुत ज़्यादा स्लो है। फ्रेंड्स नेक्स्ट लाइन में बात की गई है, typical physical symptoms include dry grey Skin and dry sore mucous membrane. तो जैसे कि मैंने आपको इसके की सिम्टम्स में बताया था, इसकी पूरी स्किन में और म्यूकस मेम्ब्रेन में ड्राइनेस आपको देखने को मिलेगी friends. In addition there may be a lack of coordination and weakness and fatigue possibly associated with chronic illness. तो उसके साथ साथ ही उसके अंदर लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन यानी कि कोऑर्डिनेशन की कमी रहेगी। जैसा कि मैंने आपको की यूज़ में बताया था कि पेशेंट कदम कहीं और रखता है और रखा कहीं और जाता है। क्यों? क्योंकि उसका जो फिजिकल मूवमेंट है वो बहुत ज़्यादा स्लो हो गया। और दोस्तों वो हुआ किस लिए है? वो उसके मेंटल मूवमेंट के कारण है, यानी कि उसका नर्वस सिस्टम ही डिसऑर्डर हो गया, इसलिए उसकी स्पाइन पर भी इस चीज़ का इफेक्ट पड़ता है, उसके मूवमेंट पर भी इस चीज़ का इफेक्ट पड़ता है। तो धीरे धीरे उसका मूवमेंट और ज़्यादा स्लो होता चला जाएगा। तो उसी चीज़ को ट्रीट करती है हमारी ये रेमेडी Alumina. और दोस्तों इसमें जो बीमारी पैदा होगी वो बहुत ज़्यादा पुरानी रहेगी। और उसके साथ साथ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको और बताता हूँ, ऐसे पेशेंट में हमेशा देखा जाएगा दोस्तों, अगर आप केस टेकिंग अच्छे से करेंगे, थोड़ा सा भी डीप में जाएंगे तो उनके अंदर एक हिस्ट्री मिलेगी, यानी कि प्रीवियस हिस्ट्री होगी उनकी कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा तनाव की, स्ट्रेस की, एनजाइटी की, या फिर कोई ऐसी बात जो उनके दिल में बहुत सालों से छुपी हुई है, उस चीज़ की हिस्ट्री उनके अंदर रहेगी रहेगी, तभी इतनी ज़्यादा ब्रेन में नर्वस सिस्टम डिसऑर्डर पाया जाता है। तो अगर आप केस टेकिंग करें तो प्रीवियस हिस्ट्री के बारे में बहुत खुल के आपको पूछना लगेगा। तो आपको अगर जैसे ही आप पूछेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा कि बहुत पुरानी एक हिस्ट्री है जो उनके अंदर दबी हुई है, या कोई बहुत बड़ा हादसा जिन्होंने उस, उनके माइंड पर बहुत ज़्यादा इफेक्ट डाला है। तो इन चीज़ों को लेकर एक हिस्ट्री हमेशा रहेगी रहेगी फ्रेंड्स। आगे बात की गई है alumina is typically use for elder people who are senile and confused. तो ज़्यादा मैंने जैसे बताया था आपको दोस्तों कि ज़्यादातर एल्डर्स के केस में काम आती है जो कि सुस्त रहते हैं और थोड़े से कंफ्यूज रहते हैं, हर चीज़ को छोटी सी छोटी चीज़ में वो कंफ्यूज मिलेंगे आपको दोस्तों। और आप डेली लाइफ में भी ये सब एग्जाम्पल्स देखते ही होंगे। विद पुअर मेमोरी, तो उनकी मेमोरी धीरे धीरे घटने लग जाती है, उनको छोटी छोटी चीज़ें ही याद नहीं रहती, वो रख के भूल जाते हैं अपना सामान, यानी कि चीज़ सामने रखी हुई है पर उन्हें नहीं मिल रही है क्योंकि उनका ब्रेन इतना एक्टिव है ही नहीं कि वो छोटी छोटी चीज़ों को भी समझ पाए। नेक्स्ट लाइन में बात की गई है it is also suited to delicate babies. तो दोस्तों बच्चों के केस में, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि बच्चों के केस में कॉन्स्टिपेशन और बच्चों को भूख ना लगना, उस केस में बहुत ज़्यादा काम आती है दोस्तों। और कैसे बच्चे, खासकर जो डेलिकेटेड बच्चे होते हैं तो बहुत ही ज़्यादा डेलिकेटेड से होते हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा स्मूथ बच्चे, बहुत ज़्यादा मुलायम बच्चे जिनकी इम्यूनिटी इतनी ज़्यादा डेवलप नहीं होती है, जो देखने से ही आपको डेलिकेटेड से लगेंगे फ्रेंड्स, उनकी स्किन भी पेल सी रहेगी। The remedy is given to treat fatigue, nervous complaint, constipation and unusual food craving. तो दोस्तों ये रेमेडी दी किस लिए जाती है, जैसे कि हमने बात की इसके ओवरऑल सिम्टम्स में, फटीक में, नर्वस कंप्लेंट, कॉन्स्टिपेशन और अनयूजुअल फूड क्रेविंग। तो ये पॉइंट है ना दोस्तों, जो अनयूजुअल फूड क्रेविंग का पॉइंट है, इसमें ये बच्चों के के केस में आपको ज़रूर पूछना है कि बच्चे चौक, मिट्टी, सलेटी, कच्चे चावल, कच्ची चीज़ें, ऐसी चीज़ें बहुत पसंद करता है और बचपन से ही खाता आ रहा है। यानी कि जैसे कि आपको केस में, बच्चों के केस में आपने देखा भी होगा कि बहुत सारे बच्चे जो चौक मिट्टी खाते हैं। तो अगर ऐसा है और उसको साथ साथ एपेटाइट डिसऑर्डर है और उसको साथ साथ कॉन्स्टिपेशन भी है तो आप Alumina की तरफ जा सकते हैं। बट मेन बात यही याद रखिए दोस्तों, प्रॉपर केस टेकिंग करने के बाद ही आप किसी रेमेडी तक पहुंचिए। सिर्फ दो तीन पॉइंट सोचकर आप किसी रेमेडी को मत दीजिए, क्योंकि वो कहीं ना कहीं आप उसकी डेप्थ में नहीं पहुँचे हैं अभी। चलिए अब हम इसके मेन मेन पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं और जानते हैं कि उस कंडीशंस में क्या सिम्टम्स रहने वाले हैं। तो फटीग के कंडीशंस में हम सिम्टम्स जानते हैं दोस्तों, फटीग के कंडीशन में क्या सिम्टम रहेंगे। Great weakness, sluggishness and exhaust. तो थकावट रहेगी, सुस्ती रहेगी और बहुत जल्दी एग्जॉस्ट हो जाएगा patient. The skin is paled and legs are heavy and tired even when sitting. तो स्किन कैसी रहेगी, पेल्ड रहेगी और टांगे उसको भारी भारी लगेंगी, भले ही वो बैठा हो टांगों में उसको भारीपन रहेगा और पेशेंट ऐसे बताता भी है। This weakness may be result of chronic illness, यानी कि उसकी बीमारी इतनी पुरानी हो चुकी है तो उस बीमारी को भोगते भोगते वो इतना ज़्यादा उसकी नर्व्स में कमजोरी आ गई है कि वो बहुत ज़्यादा जल्दी थकने लग गया है। चलिए अब इसकी मोडालिटीज़ पर चलते हैं दोस्तों। फटीग की कंडीशन में क्या मोडालिटीज़ रहेंगी, यानी कि कब आराम मिलेगा और कब उसकी सिम्टम्स और ज़्यादा एग्रावेट हो जाएंगे। तो सिम्टम बेटर होते हैं for cold weather, for damp weather, यानी कि बारिश का मौसम होगा तो उसको थोड़ा सा अच्छा रहेगा। फॉर मॉडरेट एक्सर्शन, यानी कि थोड़ा बहुत हिलेगा डुलेगा तो ठीक है, बट ज़्यादा बड़ा एक्सर्शन अगर होगा तो उसको थकावट हो जाएगी फ्रेंड्स। और वाइल ईटिंग, तो खाने से उसके शरीर में थोड़ा सा जान आएगी, तो इसलिए खाते समय उसको थोड़ा सा अच्छा फील होगा। और सिम्टम एग्रावेट कब होंगे, for warm room, upon walk waking, for lying और सिटिंग डाउन। तो गर्मी वो बर्दाश्त नहीं कर पाएगा दोस्तों। और जब उठता है, यानी कि जब रेस्ट में होता है तो, तो ठीक है, बट जब उठेगा, उठने के बाद उसको थकावट तुरंत महसूस देगी। फॉर लाइंग और लेटे लेटे भी वो थक जाएगा और ज़्यादा देर बैठने से भी वो थक जाएगा। तो पेशेंट आपको बताता है ना तो मैं ज़्यादा देर बैठ सकता, ना लेट सकता, ना खड़ा रह सकता, और हर कंडीशन में वो बहुत जल्दी थक जाता है दोस्तों। तो ये तो थे उसके फटीग के सिम्टम। अब हम चलते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट पे, जो कि है उसका नर्वस डिसऑर्डर। तो नर्वस डिसऑर्डर के अंदर क्या सिम्टम्स पाए जा रहे हैं उसको देखते हैं दोस्तों। Numbness, pin and needles, a sensation of muscle paralysis, fatigue and slow weak movements. तो दोस्तों नमनेस, हाथों पैरों में सुनपन रहेगी और सेंसेशन कैसी रहेगी, जैसे कि मेरी मसल्स पैरालाइज्ड हो गई। दोस्तों पैरालिसिस के लिए भी ये दवा बहुत ज़्यादा काम आती है। उस केस में भी यही कंडीशन रहती है दोस्तों कि हाथ पैरों में सुनपन रहता है और कीड़ियाँ सी दौड़ती रहती हैं, पेशेंट आपको बताएगा, और मूवमेंट बहुत ज़्यादा स्लो हो जाता है। आगे पढ़ते हैं, the extremities may become uncoordination, locomotor ataxia. तो दोस्तों लोकोमोटर अटैक्सिया क्या होता है? लोकोमोटर अटैक्सिया में हमारी बॉडी मूवमेंट या कोई एक पार्ट खुद से मूव करने लगता है, यानी कि वो हमारे कंट्रोल में नहीं रहता है।
उसमें हम ट्रेमलिंग भी मान सकते हैं और हम उसे हिलाना कहीं और चाह रहे हैं, वो मूवमेंट बहुत ज़्यादा स्लो दे रहा है ऐसा भी मान सकते हैं, और या फिर हाथ खुद ही कांपने लग जाएगा, हाथ में खुद ही ट्रेमलिंग होने लग जाएगी। तो लोकोमोटिव अटैक्सिया में मेन चीज़ क्या है कि हम जैसा चाह रहे हैं, यानी कि हमारे जो ब्रेन सिग्नल दे रहा है वैसे वो पार्ट वो काम नहीं करता। And the eyes muscle may be affected causing drooping eyelids and squinting. Eyes muscles भी अफेक्ट होते हैं दोस्तों। आइज़ पैरालिसिस के लिए भी रेमेडी का काम आती है। इसमें क्या होता है, हमारा ड्रॉपलेट जो है थोड़ा गिर जाता है, ऐसे लगता है जैसे आंख हमारी आधी खुली हुई हो, तो इस कंडीशन में ये भी रेमेडी दे सकते हैं। चलिए फटीग नर्वस सिस्टम डिसऑर्डर के मॉडलिटीज़ पर चलते हैं और जा, जानते हैं कि सिम्टम बेटर कब होंगे और एग्रावेशन कब होगा। तो सिम्टम बेटर होते हैं for fresh air in the evening, और वर्स कब होते हैं for cold air in the morning, for salt and starchy food. तो दोस्तों कोल्ड एयर से सुबह सुबह सॉल्ट और स्टार्ची फूड से उसको दिक्कत बढ़ जाती है, और खुली हवा में और शाम को उसको थोड़ा सा बेटर फील होता है फ्रेंड्स। अब चलते हैं इसके डेमेंशिया के केस पे। दोस्तों जानते हैं कि डेमेंशिया के केस में क्या सिम्टम्स रहने वाले हैं। तो deterioration of mental process leading to sluggish and absent minded behaviour. Deterioration का मतलब क्या है दोस्तों कि जो हमारी मेंटल पावर है वो धीरे धीरे घटना, उसमें गिरावट आना। तो मेंटल प्रोसेस धीरे धीरे गिर जाता है। जैसे कि डेमेंशिया की मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि यूज़ में बताया था कि धीरे धीरे छोटे छोटे काम भी अब उसके बस के नहीं रहते हैं, वो उसकी मेंटल पावर धीरे धीरे बहुत ज़्यादा कमज़ोर होती है, मैथमेटिकल कैलकुलेशंस नहीं कर पाता है, ढंग से चल नहीं पाता है, छोटी छोटी चीज़ों को भूलने लग जाता है। यही सब बातें इसमें बताई हुई हैं दोस्तों। और एब्सेंट माइंडेड बिहेवियर यानी कि बैठा कहीं और है और सोच कहीं हो रहा है, ऐसा बिहेवियर उसको हो जाएगा। Those affected may forgot who they are and feel as if they are talking, hearing और smelling through someone else sense. तो ऐसे पर्सन में दोस्तों भूलना तो नज़र ही आएगा, यानी कि फॉरगॉटफुलनेस तो रहेगी रहेगी, उसके साथ साथ उसे उन्हें ऐसा लगता है कि हमारे सामने कोई खड़ा है या फिर हम किसी और से बातें कर रहे हैं, किसी और की फीलिंग्स को सुन रहे हैं या फिर स्मेल कर रहे हैं किसी और को और किसी और से कम्युनिकेट कर रहे हैं। तो उनका मेंटल सिम्टम्स इतना ज़्यादा पुअर हो जाता है दोस्तों कि उन्हें पता ही नहीं लगता कि भ्रम क्या है और सच्चाई क्या है। तो इस चीज़ में भी वो कंफ्यूज होने लगते हैं। ये आपको फर्दर स्टेज में जाने जाके मिलेगा, यानी कि अगर केस बहुत ज़्यादा बिगड़ चुका है। आगे बढ़ते हैं। There is often a sense of being adrift from the body. तो उनको एक ऐसी सेंस भी आएगी कि मेरी जो आत्मा है वो मेरी बॉडी से अलग रहने लग गई है। ये सेंस आएगी दोस्तों बहुत बाद में जाके। ये केस हर पेशेंट नहीं बताता है, बहुत कम पेशेंट है जो इस बात को बताते हैं, यानी कि उन्हें ऐसा लगता है कि मेरी जो रूह है यानी कि मेरी जो आत्मा है, सिंपल वर्ड में कहूँ, वो मुझसे अलग हो गई है, ऐसा उनको फील आएगा। चलिए नेक्स्ट लाइन में पढ़ते हैं। Elderly people are most commonly affected, the remedy may be given to treat Alzheimer disease. तो बुज़ुर्गों में ये रेमेडी ज़्यादा काम आती है और अल्जाइमर डिजीज़ जैसे कि मैंने आपको बताया था ब्रेन श्रिंक होने लगता है और मेंटल पावर कम होने लगती है, तो उस केस पे ये दवा सबसे ज़्यादा दी जाती है। और फ्रेंड्स आप यकीन मानिए मैंने क्लिनिकल प्रैक्टिस में बहुत बार ये दवा यूज़ की है, कॉन्स्टिपेशन के लिए भी यूज़ की है, एपेटाइट डिसऑर्डर के लिए भी यूज़ की है और डेमेंशिया के लिए भी यूज़ की है। हर बार इस दवा ने एक पॉजिटिव इफेक्ट दिखाया है फ्रेंड्स। बट मेन आपका यही रहना चाहिए कि ओवरऑल केस टेकिंग के बाद ही ये दवा दें, जब पूरी मोडालिटीज़, पूरे मेंटल सिम्टम्स और पूरे फिजिकल मैच करें। चलिए डेमेंशिया की मोडालिटीज़ पर चलते हैं। फॉर डैम्प वेदर, बारिश वाला मौसम होगा तो पेशेंट को थोड़ा सा अच्छा लगेगा। In the evening for moderate exercise, थोड़ी बहुत एक्सरसाइज करेगा तब भी ठीक लगेगा और इवनिंग में उसको बेटर फील होता है। एग्रावेशन कब होता है? गर्म से अपॉन वेकिंग, सुबह सुबह उठता है तो एग्रावेशन उसको मिलेगा दोस्तों। चलिए अब इसके कॉन्स्टिपेशन पर चलते हैं, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है दोस्तों, क्योंकि इसके कॉन्स्टिपेशन बहुत कम दवाइयाँ यानी कि कैल्केरिया कार्ब और साइलीशिया के कंपेयर में दवाई काम आती है कॉन्स्टिपेशन के केस में। बहुत सारी दवाइयाँ जैसे ओपियम वगैरह भी है, बट इसका एक अप-, अपना ही फंक्शन है दोस्तों। इसमें अगर आप सर्च भी करेंगे कि पूरे हफ्ते हफ्ते अर्ज नहीं रहती है स्टूल पास करने की, तो भी आपको Alumina दिखाएगा। स्लगिश बोवल और सीवियर कॉन्स्टिपेशन, तो बोवल मूवमेंट बहुत ज़्यादा सुस्त हो गया और बहुत ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन है। The rectum characteristically feels paralysed and great effort is required to expel small soft stool. अगर आपका स्टूल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है या बहुत थोड़े स्टूल पास हो रहा है तब भी उसको बहुत ज़्यादा जान लगानी पड़ेगी स्टूल पास करने के लिए। और ऐसा क्यों है? क्योंकि उसका जो बोवल मूवमेंट है बहुत ज़्यादा स्लो हो गया है दोस्तों, यहाँ तक कि पैरालाइज्ड भी हो गया। यानी कि अगर उसका किसी कंडीशन में बोवल मूवमेंट पैरालाइज्ड हो जाए उस केस में भी हम Alumina दे सकते हैं फ्रेंड्स। अब किस किस को ज़्यादा सूट करती है? Pregnant women, newborn babies and children are most commonly affected. तो प्रेग्नेंट वुमेन को अगर बहुत ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन हो जाए तो हम Alumina दे सकते हैं फ्रेंड्स। और उसके साथ साथ न्यू बॉर्न बेबीज़ जो पैदा होते बच्चों को कॉन्स्टिपेशन रहे तो उस केस में भी हम Alumina का यूज़ कर सकते हैं। और childrens are mostly affected, but उस पर ये कंडीशन है कि बच्चे चौक मिट्टी सलेटी अगर खाते हैं तो हम इस तरफ भी जा सकते हैं friends. Alumina may also help elder and और एल्डरी और sedentary people who have severe constipation, constipation and no urge to pass stool. तो बुजुर्गों में भी ये काम आती है। कैसे बुजुर्ग जो सेडेंटरी लाइफ जीते हैं दोस्तों, जिनका ज़्यादा कोई वर्कआउट नहीं होता है, जो बैठे रहते हैं, जो मन मर्जी खा लेते हैं, जिनकी जब मर्जी आए तब खा लिया, कोई रूटीन नहीं है लाइफ का, तो उनको ज़्यादातर अगर कॉन्स्टिपेशन हो तो इस केस में हम Alumina दे सकते हैं। चलिए इसके मॉडलिटीज़ की तरफ जान चलते हैं। तो सिम्टम बेटर कब हो रहे हैं? फ्रेश एयर से सिम्टम बेटर होते हैं, इवनिंग में सिम्टम बेटर होते हैं। For warm food and drink, तो इसमें गर्म चीज़ें खाने पीने को पसंद रहती हैं, यानी कि उससे थोड़ा सा बेटर फील होता है पेशेंट।
और एग्रावेशन कब होता है? कोल्ड एयर से एग्रावेशन होगा, हीट से एग्रावेशन होगा, इन दी मॉर्निंग एग्रावेशन होगा, सॉल्ट एंड स्टार्ची फूड से एग्रावेशन हो जाता है फ्रेंड्स। चलिए अभी चलते हैं इसके एपिटाइट डिसऑर्डर पर। तो एपेटाइट डिसऑर्डर में क्या सिम्टम्स रहेंगे friends? Dry mouth and throat with craving of dry food and undigestible substance such as pencil, chalk, clay, tea leaves and coffee grounds. तो ऐसी ऐसी चीज़ें खाने को मन करता है दोस्तों। और बहुत सारे पेशेंट आपको बताएं कि मेरा अब भी मन करता है, लेडीज़ प्रेगनेंसी में बताती हैं, बच्चों के केस में बताया जाता है, इवन बुजुर्गों तक को मन करता है ऐसी चीज़ें खाने का, और उसके साथ साथ उनको भूख नहीं लगती और बहुत ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन रहता है। और उसके साथ साथ अगर ऐसी मॉडलिटीज़ रहें तो हम एल्यूमिनियम की Alumina की तरफ जा सकते हैं दोस्तों। और ऐसा क्रेविंग रहती क्यों है? क्योंकि उनकी बॉडी के अंदर कहीं ना कहीं एल्यूमिनियम कम है और उनको इसी चीज़ की क्रेविंग होती है। यही बात आखिरी लाइन में बताई हुई है दोस्तों। The craving appears to be for substance that actually contain aluminium. तो उन्हीं चीज़ की क्रेविंग होती है जिसमें एल्यूमिनियम पाया जाता है। तो साफ पता लग रहा है कि अगर पेशेंट ऐसी चीज़ें खा रहा है यानी कि उसकी बॉडी में एल्यूमिनियम की कमी है। तो अगर हम इस रेमेडी को केस टेकिंग करके दें, थोड़ा सा समझ कर दें और उसके अंदर जो एल्यूमिनियम की कमी है उसको पूरी कर दें दोस्तों, तो उसका पेट बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा और उसके साथ साथ उसके मेंटल लेवल में बहुत बड़ा सुधार आने वाला है दोस्तों। चलिए इसकी मॉडलिटीज़ को फटाफट पढ़ लेते हैं। सिम्टम बेटर कब होते हैं? फ्रेश एयर से बेटर होते हैं, इवनिंग में बेटर होते हैं, वार्म और वार्म फूड एंड ड्रिंक से सिम्टम बेटर होते हैं। सिम्टम वर्स कब होते हैं? For starchy, salty and highly processed food. तो अगर ऐसी ऐसी चीज़ें बंदा खाएगा, स्टार्ची, सॉल्टी और हाईली प्रोसेस्ड फूड अगर खाएगा तो एग्रावेशन और ज़्यादा बढ़ जाएगा, यानी कि उसकी भूख और ज़्यादा मिट जाएगी और कॉन्स्टिपेशन और ज़्यादा सीवियर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये तो केस है एल्यूमिनियम का। आशा करता हूँ आप लोगों को रेमेडी ये थोड़ी बहुत समझ आई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट है दोस्तों, छोटे से छोटा डाउट भी है, तब भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, आपकी क्वेरी को ज़रूर कंप्लीट किया जाएगा। और अंत में अगर एक ओवरव्यू करें तो इसका मेन स्पेयर ऑफ एक्शन है दोस्तों कॉन्स्टिपेशन पर, नर्वस सिस्टम डिसऑर्डर पर और फटीग पर और ऐसी क्रेविंग्स पर जो कि जिनके अंदर एल्यूमिनियम पाया जाता है। तो दोस्तों यही इसका मेन स्पेयर ऑफ एक्शन है। अगर आप इस चीज़ को समझेंगे तो आप समझ जाएंगे कि ये एल्यूमिनियम का पेशेंट है। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। कल आपसे फिर मिलेंगे एक नई रेमेडी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।